फॉरेनर्स देखो रुका हुआ है यार, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड लोग आया है, वो भी बहुत ही बढ़िया तरीके से एंजॉय कर रही है। और मैं यहाँ पे बहुत अकेला समय, इसके लिए पब्लिक बहुत ही कम आया है और शाम के टाइम बहुत सारा पब्लिक रहता है यहाँ पर।
का मौसम देखो ये कुआं है और बारिश की वजह से मैं ग्रीन नेट लगा कर रखा हूँ ताकि कोई।
सो है गाइस, कैसे आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे और मैं भी अच्छे हूँ। और सुबह के बज गए हैं यार नौ और मैं अभी उठ चुका हूँ और अभी जाके कुआं से पानी निकाल के मैं पूरी तरह से फ्रेश हो जाऊँगा। उसके बाद मैं जाऊँगा नाश्ता करने के लिए कि सो मैं अभी गोवा में हूँ और गोवा का नाश्ता कैसा है वो आपको फुल तरीके से बताऊंगा। बने रहे वीडियो के एंड तक। मैं आपको लेकर चलने वाला हूँ गोवा बीच पे और बीच का जो व्यू है वो किस तरह का दिखता है। रात को बहुत सारा बारिश हुआ था और बारिश में समुद्र बहुत ही शांत रहता है और ब्यूटीफुल नज़ारा दिखता है। तो वीडियो के अंत तक जरूर चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर चलिए को इस वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। यार मेरा स्केटिंग किस तरह से पड़ा है और घर पे अकेला रहने की वजह से मैं स्केटिंग का वीडियो नहीं डाल पा रहा हूँ यार। और कुछ दिन में मेरा फ्रेंड्स लोग भी आ जाएगा, उसके बाद जो है मैंने स्केटिंग का वीडियो भी डालूंगा, उसके लिए सॉरी। और मुझे सपोर्ट का ज़रूरत है, प्लीज़ यार ब्लॉग को देखो और शेयर करो और सपोर्ट करो। मुझे आप लोगों का सपोर्ट का बहुत ज़रूरत है।
ये देखो ये कुआं है और बारिश की वजह से मैं ग्रीन नेट लगा कर रखा हूँ ताकि कोई भी कचरा वचरा उसमें ना जाए। और कुआं का पानी जो है वो बहुत ही अच्छे लगते हैं और उसमें से हम लोग फ्रेश भी होते हैं। और अभी मैं उसमें से पानी निकालने वाला हूँ और फ्रेश भी होने वाला हूँ। उसके बाद मैं ब्रेकफास्ट करने के लिए जाऊँगा। सो वीडियो का अंत तक जरूर।
अभी मैं फुल तरीके से फ्रेश हो चुका हूँ और देख सकते हो मेरा स्कूटी भी रेडी है और मैं जा रही हूँ अभी ब्रेकफास्ट करने के लिए। तो वीडियो के अंत तक देखना है और मुझे सपोर्ट का ज़रूरत है, मुझे सपोर्ट प्लीज़ मुझे सपोर्ट करो। सो गाइस देख सकते हो गोवा का जो रास्ता है वो कितना ब्यूटीफुल दिखता है यार। जैसा गोवा है और वैसे ही गोवा का रास्ता भी इसी तरह का ब्यूटीफुल दिखता है। और मैं जा रही हूँ, सुबह का टाइम है ये। फॉरेनर्स देखो रुका हुआ है यार, अभी फॉरेनर्स भी आने भी लगा है गोवा में और मस्त दिखता है ना। सो लोकल नाश्ता यही मिलता है यहाँ पर। ये बटाटा कट किया हुआ है, उसमें वो चिप्स बनाया गया और ये दो ब्रेड नॉर्मली, पानी का बॉटल। और ये जो राइट साइड में दिख रहा है ये नारियल का सब्जी है जिसमें वाटाना डाला हुआ गया है, गरम मसाला और भी आ, नारियल जो है पीस के इसको बनाया जाता है। बहुत खाने में बहुत ही टेस्टी। अगर आप गोवा आएंगे तो ये खाना ज़रूर टेस्ट कर लेना। और सबसे एंड में एक बनाना शेक पी लेते हैं और ये बहुत ही सेहत के लिए अच्छा है।
सो फ्रेंड्स मैं बाइक उधर पार्क कर लिया और यहाँ से जा रहे हूँ थोड़ा नीचे। ये देखो ये बीच है और ये बीच का नाम है अंजुना। सो फ्रेंड्स देखो ये अंजुना बीच है और आ, कुछ लोग नहा रही है इधर और बीच का नज़ारा देखो बहुत ही ब्यूटीफुल दिख रहा है। और कुछ लोग बैठे भी है वहाँ पर और कुछ लोग इधर देख रहे हैं, सब लोग आया हुए। और थोड़ा जाने का कोशिश कर रहा हूँ। ये समुद्र का दृश्य बहुत ही अच्छा है। औरा रेस्टोरेंट अंजुना, और बारिश के टाइम ये होटल फुल तरह से चालू रहता है। अगर आप आया अंजुना बीच पे तो औरा रेस्टोरेंट याद रखो। और इसका लोकेशन जो है मैं डिस्क्रिप्शन में देख दे दूंगा, वहाँ से आप इस लोकेशन पे आ सकते हो। इस पे देखो थोड़ा बहुत क्राउड आपको देखने को मिलेगा क्योंकि आ, बारिश का मौसम है, इसके लिए पब्लिक बहुत ही कम आया है। और शाम के टाइम बहुत सारा पब्लिक रहता है यहाँ पर। सो, देख रहे हो कुछ लोग यहाँ पे रुका हुआ है और फैमिली के साथ साथ सब लोग यहाँ पे फुल एंजॉय कर रहे हैं। और जो भी बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड लोग आए हैं वो भी बहुत ही बढ़िया तरीके से एंजॉय कर रही है। और मैं यहाँ पे बहुत अकेला सिंगल हूँ। सो, अगर आप गोवा पे आना चाहते हो या फिर गोवा पे आने का प्लान बनाया है सो अंजुना बीच पे ज़रूर एक बार आ जाना। और अगर आप अंजुना बीच पे आए तो मुझे कमेंट करके बताना कौन कौन आने वाला है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।